नमस्कार, Abhilasha Ki Rasoi में आपका स्वागत है। वैसे तो मैगी बनाना बहुत ही इजी और सिंपल होता है, इसे बच्चे भी बना सकते हैं, लेकिन मैं आज थोड़ी डिफरेंट तरीके की मैगी की रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। इसमें मैंने वेजिटेबल भी डाले हैं और कुछ स्पाइसेस भी डाले हैं। मुझे उम्मीद है ये थोड़ी अलग तरह की मैगी आपको बहुत पसंद आएगी। ये ऐसी मैगी की रेसिपी है जिसे खाकर बच्चे भी खुश और उन्हें उसके साथ वेजिटेबल खिलाकर मम्मी भी खुश। तो आइए बनाना शुरू करते हैं ये वेजिटेबल मसाला मैगी। इसके लिए सबसे पहले हम कुछ सब्जियाँ लेंगे। एक कढ़ाई में हमने तेल गरम कर लिया है और इसमें सबसे पहले हम कड़ी पत्ता और हरी मिर्च डालेंगे। अगर आपको कड़ी पत्ता पसंद ना हो तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। जब ये थोड़ा सा तड़कने लगेगा तब हम इसके बाद इसमें एक बड़े साइज़ का प्याज चॉप करके डालेंगे। मैंने इसे चॉपर में चॉप कर लिया है जिससे ये थोड़ा महीन हो गया है। अब इस प्याज को हम हल्का भुनेंगे। इस तेल में हम हम इस प्याज को अच्छे से थोड़ा भुनेंगे। ये देखिए, ये हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें कुछ सब्जियाँ डालेंगे। यहाँ पर मैंने कैरेट को चॉप करके लिया है और इसके साथ ही कैप्सिकम भी लिया है, उसे भी चॉप कर लिया है। जो भी सब्जियाँ आपके बच्चे पसंद से खाते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं। इन सब्जियों का टेस्ट पता भी नहीं चलता है इस मैगी में। इसके साथ ही यहाँ पर आधी कटोरी हमने मटर ली है। मटर मैंने फ्रोज़न यूज किया है। इन सभी सब्जियों को हमें थोड़ा हल्के से भुनना है। इन्हें अच्छे से चलाते हुए हम भुनेंगे। इन सब्जियों का कच्चापन हमें थोड़ा दूर करना है। ये देखिए, ये थोड़ी सब्जियाँ भुन चुकी हैं। अब हम इसमें एक टमाटर चॉप करके डालेंगे। चॉपर में चॉप करने से ये बहुत ही महीन हो जाता है और अच्छे से गल जाता है। इसे भी अब हम भुनेंगे। इस टमाटर को हमें गलने तक पकाना है, तो थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देंगे। ये देखिए, टमाटर हमारे थोड़े गल चुके हैं। फिर से हमने थोड़ा सा इसे भून लिया है और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। वन फोर्थ टीस्पून हमने यहाँ पर हल्दी powder, one fourth teaspoon red chilli powder, one fourth teaspoon cumin powder और one fourth teaspoon coriander powder डाली है। थोड़ा सा नमक हमने डाला है। मसाले में भी नमक होता है, इसलिए नमक हम कम डालेंगे। इन मसालों को हम हल्का भुनेंगे। ये मसाले हमारे हल्के भुन चुके हैं। अब हम इसमें जो मैगी के साथ वो मसाले का पैकेट आता है उसे भी डालेंगे। तीन पैकेट हमने यहाँ पर ये मसाला डाला है, क्योंकि हमने वो नूडल का केक तीन लिया है। तो एक पीस पे एक मसाले का पैकेट आता है, तो उसे हम डाल देंगे उसके साथ। अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से भुनेंगे। ये देखिए, मसाले हमारे लगभग भुन चुके हैं। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। ये पानी हमने यहाँ पर ऐड कर दिया और इसे भी अच्छे से चला के मिक्स कर देंगे।
अब इसे ढककर थोड़ी देर के लिए हम उबाल आने देंगे। ये देखिए, उबाल अच्छे से आ चुका है। अब हम इसमें नूडल केक डालेंगे। मैंने यहाँ मैगी का लिया है, आप इसकी जगह कोई और भी नूडल केक ले सकते हैं। देखिए, यहाँ हमने डाल दिया है। और अब इसे हल्का दबाते हुए, प्रेस करते हुए हम चलाएँगे ताकि ये नूडल थोड़े सॉफ्ट हो जाए। अभी हमें इसे कवर नहीं करना है। अगर हम अभी इसे कवर कर देंगे तो ये गीले से बन जाएँगे। थोड़ी देर तक हम इस पानी में इसको सुखा लेंगे, जिससे पानी भी हमारा कम हो जाएगा और ये नूडल भी अच्छे से इन मसालों में मिक्स हो जाएगा। थोड़ी देर तक हम इसे चलाते हुए भूनेंगे बिना ढके। अच्छे से चारों तरफ़ से घुमा घुमा के हम इसे चला रहे हैं, जिससे ये अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और ये गीला भी ना बने। ये देखिए, ये हमारा पानी भी बहुत हद तक सूख चुका है और ये अच्छे से मिक्स भी हो चुका है। अब थोड़ी देर तक हम इसे कवर करके तब पकाएँगे। कवर करके पकाने पे ही मैगी सॉफ्ट हो जाएगा और गीला नहीं होगा।
सिर्फ आधे मिनट के लिए हमें इसे कवर करके पकाना है।
हमने इसे यहाँ कवर कर दिया है। ये देखिए, कवर हटाने के बाद ये मैगी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है और थोड़ी सी भी चिपचिपी नहीं बनी है, क्योंकि हमने पहले इसका पानी सुखा लिया था और इसे सॉफ्ट कर लिया था, तब थोड़ी देर के लिए हमने इसे ढका था। ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अब हमने इसे कटे हुए हरे धनिए से सजा दिया है। इस हरे धनिए को भी हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है।
तो मैगी हमारी तैयार हो चुकी है। हमने टोटल इसे दो मिनट पकाया है पानी में उबाल आने के बाद। कवर करके हमने इसे बस आधे मिनट के लिए ही पकाया है। बहुत ज़्यादा देर हम इसे नहीं पकाएँगे, वरना ये मैगी चिपचिपी हो जाएगी। तो देखिए कितनी अच्छी मैगी बनकर तैयार हुई है और बहुत ही कम समय में। तो मुझे उम्मीद है आपको ये मसाला मैगी बहुत पसंद आएगी और इसमें वेजिटेबल होने की वजह से ये हेल्दी भी है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट हमें ज़रूर शेयर करें कि आपको कैसी लगी। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। Thanks for watching.